दीपों के इस पर्व पर मैं मीरा देवी राजनीति रस राय में एक गंभीर मुद्दे को उठाने आई हूँ, जहाँ एक ओर यह त्यौहार हमें आशा, सुरक्षा और सुख का संदेश देता है, वहीं दूसरी ओर हाल ही में उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में एक ऐसी घटना घटी जिसने हमारे समाज और सुरक्षा के ढांचे को गहरे सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया है। इस घटना में एक लड़की के साथ जो हैवानियत हुई है, उसने यह सोचने पर मजबूर कर दिया है कि क्या सच में हमारी बेटियाँ सुरक्षित हैं या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ केवल एक राजनीतिक नारा बन करके रह गया है। चित्रकूट जिले में थाना बरगढ़ कस्बा के एक नर्सिंग होम में काम करने वाली 23 वर्षीय नर्स को 26 अक्टूबर की सुबह चार युवकों ने बंधक बनाकर सामूहिक बलात्कार किया था।
पुलिया के पास था। काफ़ी देर से वो किसी को फ़ोन लगा रहे थे। बोल रहे थे मैं काफ़ी दिन से तुमको देखा था, लेकिन तुम साथ में किसी के आती थी। तीन चार लोग थे। अब जब वो दौड़ा के मुझे पकड़ा है और सीने में चढ़ गया है बस। हमारे पैर रख के इतना मोटा था, मैं सांस नहीं ले पाई, मेरे गला बहुत देर तक दबाया।
और दोनों हाथ बांधकर रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया था। वह जंगली रास्ते से होते हुए नर्सिंग होम ड्यूटी पर साइकिल से जा रही थी और वो हर रोज जाया करती थी। तभी आरोपियों ने उसे बंधक बना लिया था। नर्स के पिता की तहरीर पर पुलिस ने चार अज्ञात युवकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अक्सर महिलाओं की सुरक्षा के बड़े-बड़े दावे करते हैं। उनका कहना होता है कि आज की बेटियां रात में भी स्कूटी पर बेझिझक घूम सकती हैं, वो भी गहने लादकर।
आज कोई भी त्योहार हो, छठ का हो, दीपावली का हो, 16 साल की बच्ची गहने लादकर स्कूटी पर रात को 12 बजे भी यूपी की सड़कों पर निकल सकती है, कोई डर का।
लेकिन यह कथन कितना सही है, कितना मेल खाता है? जब दिन दहाड़े इस तरह की घटनाएं होती हैं तो दावे और वादे खोखले होने लगते हैं। नेताओं के बयान अगर जमीनी हकीकत से मेल नहीं खाते हैं तो लोगों का भरोसा भी इस सिस्टम से उठने लगता है।
अरे अमित शाह जी, आपको क्या खबर है कि लड़कियाँ यूपी की सड़कों में, वो भी साइकिल से, गहने नहीं पहने हैं, सिंपल ड्रेस में है, सिंपल कपड़े पहनकर भी दिन दहाड़े भी नहीं बच पा रही हैं। जैसे ये घटना हुई, उनका गैंग रेप हो जाता है। उत्तर प्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे नारे डर का माहौल खत्म करने के दावे जितनी बारी सुनाई देते हैं, उतनी बार किसी महिला या लड़की के साथ दरिंदगी की खबरें सामने आती हैं। यह केवल एक विरोधाभास नहीं है, यह उस व्यवस्था की असफलता है जो महिलाओं की सुरक्षा का ठोस आधार देने में विफल रही है। सिर्फ चित्रकूट ही नहीं, हर दिन कहीं ना कहीं से ऐसी घटनाएं सामने आती हैं जो यह साबित करती हैं कि महिलाओं के प्रति अपराध का ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है। इसे विडंबना नहीं तो क्या कहें। जहां सरकारें बेटियों को बचाने की बात करती हैं, वहीं दिन दहाड़े महिलाएं असुरक्षित महसूस कर रही हैं। यह सरकार और समाज की उस असफलता की तस्वीर पेश करता है जहां महिला सुरक्षा केवल कागजी नीतियों तक सीमित हो गई हैं। इन घटनाओं में अपराधियों का निडर होकर के इस तरह की हैवानियत करना यह दर्शाता है कि पुलिस और प्रशासन का रवैया कितना लचर हो चुका है। यदि प्रशासन सही समय पर सख्ती से कार्रवाई करे तो अपराधियों का यह मनोबल टूटेगा, लेकिन पुलिस का कमजोर रवैया और कानून की धीमी प्रतिक्रियाएं अपराधियों को और अधिक साहसी बना देती हैं। यह स्थिति हमारे कानून व्यवस्था की एक भयावह तस्वीर पेश करती है। यह घटना उन गिने चुने मुद्दों में से एक है जिन पर मेन स्ट्रीम मीडिया की चुप्पी आश्चर्यजनक है। जब ऐसे जघन्य अपराध समाज की अंतरात्मा को झकझोरने चाहिए, तब मीडिया का ध्यान उन विषयों पर ना हो करके किसी और मुद्दे पर होता है। यह खामोशी केवल एक खबर का गायब होना नहीं है, यह उस संवाद के खत्म होने जैसा है जो समाज में बदलाव ला सकता है। क्या ऐसे विषय इतना कम मायने रखते हैं कि उन पर चर्चा भी गिने चुने चैनलों पर सीमित हो जाए? यह सवाल समाज से भी है, आखिर क्यों हम एक ऐसा माहौल बना रहे हैं जहां महिलाएं बाहर क्या अपने घर के भीतर भी असुरक्षित महसूस करती हैं। इस विकृत मानसिकता का मुकाबला करने के लिए न केवल कानून में सुधार की ज़रूरत है, बल्कि हमें अपने बच्चों को महिलाओं के प्रति सम्मान का संस्कार भी देना होगा। जब तक समाज इस दिशा में ठोस कदम नहीं उठाएगा, तब तक यह मानसिकता बदलने वाली नहीं है। मेरा मानना है कि यह समय है कि सरकार, प्रशासन और समाज मिलकर महिला सुरक्षा के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को गंभीरता से ले। केवल नारों और वादों से बात नहीं बनेगी, कानून को सख्ती से लागू किया जाए और दोषियों को जल्दी और कठोर सजा मिले। इस प्रकार हम दीपावली का असली संदेश उजाले और सुरक्षा का समाज में स्थापित कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगली बारी मैं फिर आऊँगी एक राजनीतिक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
Khabar Lahariya, आपकी खबर, आपकी भाषा।